Hello children, welcome you all to our online classes of English by Saint Angels Public School, Baghpat. I hope you all are fine. Today we shall read chapter 2 of your English book. The name of the chapter is BIRD'S BABY. पक्षी का बच्चा। स्टूडेंट्स, इस कहानी में एक छोटा पक्षी का बच्चा अपने घर का रास्ता भूल जाता है। इसमें हम पढ़ेंगे कि वह कैसे अपनी माँ तक पहुँचता है। Let's start. Are you my mother? वह छोटा पक्षी का बच्चा एक दूसरे पक्षी से पूछता है कि क्या आप मेरी माँ हैं? No, I am not your mother. फिर वह पक्षी कहता है कि नहीं, मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ। I am a hen. मैं एक मुर्गी हूँ। नाउ फिर वह छोटा पक्षी का बच्चा एक दूसरे पक्षी से पूछता है, आर यू माय मदर? क्या आप मेरी माँ हैं? फिर वह पक्षी जवाब देता है, no, I am not your mother, I am a duck. नहीं, मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ, मैं एक बत्तख हूँ। नाउ फिर से वह पक्षी का बच्चा एक जानवर से पूछता है, आर यू माय मदर? क्या आप मेरी माँ हैं? फिर वह जानवर कहता है, no, I am not your mother, I am a goat. नहीं, मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ, मैं एक बकरी हूँ। Come to the next page. Again, are you my mother? फिर वह पक्षी एक दूसरे जानवर से पूछता है कि क्या आप मेरी माँ हैं? फिर वह जानवर जवाब देता है, no, I am not your mother, I am a dog. नहीं, मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ, मैं एक कुत्ता हूँ। नेक्स्ट, फिर वह पक्षी एक दूसरे जानवर से पूछता है, आर यू माय मदर? क्या आप मेरी माँ हैं? और फिर वह जानवर कहता है, no, I am not your mother, I am a rabbit. नहीं, मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ, मैं एक खरगोश हूँ। फिर पक्षी उड़ता उड़ता अपनी माँ के घोंसले में पहुँच जाता है और फिर वह अपनी माँ से कहता है, where have you been, I missed you a lot. कि माँ आप कहाँ पर थी, मैंने आपको बहुत याद किया। तो बच्चों, इस तरह वह छोटा पक्षी अपनी माँ और अपने घर आसानी से पहुँच जाता है। I hope you all understood it. Thank you.